नमस्कार दोस्तों, मैं Anil IAS point के यूट्यूब चैनल पे एक बार फिर से आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। दोस्तों, आज जो है हमने question जो लिया है वो न किसी राज्य व्यवस्था से है, न इतिहास भूगोल किसी से नहीं है। वो question बेसिकली है दिवस पे। जैसे परीक्षाओं में पूछा जाता है ना कि ये जो है किस दिन को किस दिवस, ये दिवस जो है फला दिवस किस दिन को मनाया जाता है, तो इस टाइप के question जो है हमने लिया है। ठीक है, तो आज के question जो है थोड़ा इम्पोर्टेंट है क्योंकि परीक्षाओं में कई बार पूछे जाते हैं इस टाइप के question, तो इसलिए मैंने जो है ये question लिया हुआ है। और आप लोग जो है ये बताइएगा कि जो question मैं दूंगा, मतलब जो question मैं अभी बताने वाला हूँ, पढ़ाने वाला हूँ आपको, उस question के जितने आंसर्स हैं ना, मतलब सारे के आंसर आप लोग कमेंट में लिखिएगा। ठीक है, तो आज के question को चलिए देखते हैं। आज के question, पहला हमारा question जो है, नोबेल पुरस्कार विजेता रविंद्रनाथ टैगोर का जन्म दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? चार ऑप्शन है हमारे सामने जो है, चार मई और है सात मई, आठ मई, नौ मई। सॉरी, ये चार नहीं छः मई है। ठीक है, तो ये जो है हमारे चार विकल्प हैं, इसमें से कौन सा विकल्प सही है? इसमें से सही है जो है नौ मई। कौन सा सही है दोस्तों? नौ मई। एशिया के पहले, भारत के ही नहीं है, एशिया के भी हैं, ये याद रखना। तो एशिया के पहले नोबेल पुरस्कार विजेता जो है कौन है? तो रविंद्रनाथ टैगोर हैं। इनका जन्म दिवस जो है नौ मई को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? नौ मई को मनाया जाता है। तो ये डी वाला ऑप्शन सही है जो है। ठीक है, तो ये चीज़ आप लोग याद रखना। इनका जन्म स्थान जो है पश्चिम बंगाल, मतलब जब पश्चिम बंगाल में हुआ था इनका जन्म। ठीक है, और इन्होंने जो है भारत जनगण मन जो है इसकी रचना की थी, और भारत के राष्ट्रीय गीत की, राष्ट्रगान की, और जो है वहाँ के, सॉरी गीत नहीं है, भारत के राष्ट्रगान है। गीत तो बंकिम चंद्र चटर्जी ने की थी ना। भारत के राष्ट्रगान की जो है रचना और बांग्लादेश के राष्ट्रगान की रचना रविंद्रनाथ टैगोर जी ने की थी। नौ मई को इनका जन्म दिवस मनाया जाता है और इनका जन्म दिवस जो जश्न होता है वो भारत के साथ बांग्लादेश में भी मनाया जाता है। ठीक है, तो ये चीज़ आप लोग याद रखना। आते हैं नेक्स्ट question पे। तो हमारा नेक्स्ट question क्या है, पहले देखते हैं। दूसरा question है, विश्व थिएटर दिवस कब मनाया जाता है? विश्व थिएटर दिवस कब मनाया जाता है? थिएटर मतलब समझते ही होगे आप लोग, तो समझ गए होगे सब लोग। थिएटर मतलब जो वही मूवी वगैरह देखने के लिए। तो इस जो है थिएटर का नाम आया तो एक बार सुशांत सिंह राजपूत का नाम भी हम ले लेते हैं। जो है उनको देखिए, वो तो मेरे फेवरेट एक्टर थे, मतलब बहुत ज़्यादा मुझे पसंद थे। ऐसे एक्टर थे कि जो आदमी मतलब अपने दम पे किसी इंडस्ट्रीज में इतने हाई लेवल तक जा सकता है, वो अभी अपने दम पे। क्या हुआ, कैसे हुए, ये तो मुझे नहीं पता, पर जो भी हुआ उनके साथ बहुत गलत हुआ है।
और उनको भी किसी भी परिस्थिति में आप रहो, पर इस तरह के कदम नहीं उठाने चाहिए, चाहे किसी भी परिस्थिति में रहो। क्या पता यार ज़िंदगी दोबारा मिलती नहीं, किताबों और शास्त्रों को हम कैसे मान लें। जो गया वो, वो दोबारा लौट के नहीं आया, वो दोबारा आके अब बताया नहीं कि मैं दोबारा आया हूँ। तो इस तरह के जो है कदम कभी भी किसी भी परिस्थिति में कोई भी मत उठाना, ठीक है। तो आते हैं जो है question पे। विश्व थिएटर दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व थिएटर दिवस जो है चार विकल्प हैं हमारे लिए विश्व थिएटर दिवस के लिए, 25 मार्च, 26 मार्च, 27 मार्च, 28 मार्च। इन चारों में से जो है हमारा एक विकल्प सही है। कौन सा सही है? तो वो हमारा जो सही है 27 मार्च। विश्व थिएटर दिवस कब मनाया जाता है? 27 मार्च को। ये बी वाला, सी वाला ऑप्शन, सॉरी सी वाला ऑप्शन जो है आपका सही है। विश्व थिएटर दिवस जो है 27 मार्च को मनाया जाता है। यह अंतर्राष्ट्रीय थिएटर संस्थान द्वारा मनाया जाता है। किसके द्वारा मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय थिएटर संस्थान द्वारा मनाया जाता है। पहली बार थिएटर दिवस का संदेश तो था जीन कास्टेओ द्वारा उन्नीस सौ बासठ में लिखा गया था। किसके द्वारा लिखा गया था? याद रखना, पहली बार जो है इसका सन जो है विश्व थिएटर दिवस का संदेश था जीन कास्टेओ द्वारा लिखा गया था, उन्नीस सौ बासठ में लिखा गया था। कब लिखा गया था? उन्नीस सौ बासठ में लिखा गया था। उसके बाद से हर बार 27 मार्च को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? 27 मार्च को मनाया जाता है। इसका उद्देश्य थिएटर कला का संपूर्ण विश्व में प्रचार करना है। ठीक है, आते हैं नेक्स्ट question पे। हमारा नेक्स्ट question सी नंबर वाला है, विश्व जैव विविधता दिवस कब मनाया जाता है? विश्व जैव विविधता दिवस कब मनाया जाता है? चार विकल्प फिर से हमारे सामने हैं। अभी हाल ही में मनाया गया है तो आप लोगों को याद भी होगा ये विश्व जैव विविधता दिवस। मैंने Telegram वगैरह में पोस्ट भी करवाया था, तो आप लोग कमेंट में बताइएगा विश्व जैव विविधता दिवस कब मनाया जाता है। जो है विकल्प आपके सामने है, इसमें से आपको सही विकल्प को छांटना है। कौन सा विकल्प सही है आपको जो है बताना है। चार विकल्प हैं, 22 मार्च, 22 अप्रैल, 22 मई, 22 जून। 22 जून तो फिलहाल अभी आया नहीं है, तो ये ऑप्शन तो एकदम से भूल जाओ कि गलत है आपके लिए, ठीक है, क्योंकि मैंने अभी बताया कि इसके बारे में मैंने ग्रुप में भेजवा है। तो इन तीनों में से देखो आप कौन सा, तो जो है विश्व जैव विविधता दिवस जो है 22 मई को मनाया गया था। कब मनाया जाता है? 22 मई को मनाया जाता है। याद रखना विश्व जैव विविधता दिवस जो है 22 मई को मनाया गया जाता है। ठीक है, इसका उद्देश्य उद्देश्य जो है जैव विविधताओं की सुरक्षा करना। क्या है? जैव विविधताओं की सुरक्षा करना। ठीक है, आते हैं नेक्स्ट question पे। जो है नेक्स्ट question हमारा कौन सा है?
चार विकल्प हमारे सामने हैं नेक्स्ट question के लिए। पहला तो विश्व गौरैया दिवस कब मनाया जाता है? विश्व गौरैया दिवस कब मनाया जाता है? Important question है तो आप लोग जो है, क्योंकि ये भी परीक्षाओं में कई बार पूछा गया है। विश्व गौरैया जो है भारत की एक अहम प्रजाति है और लगभग लगभग ये प्रजाति ख़त्म होती जा रही है, क्योंकि आप लोगों ने नोटिस भी किया होगा तो पहले देखते होते तो घर वर घर के पास में जो है तो देखते होगे तो खूब सारी गौरैया दिखती थी, पर अब जो है एक भी मतलब कभी कभार दिख जाए तो देख के बड़ी खुशी भी होती है कि गौरैया आई है, पर जो है गौरैया की प्रजाति ख़त्म होती जा रही है, तो उसको बचाने के लिए जो है उसके संरक्षण के लिए गौरैया दिवस मनाया जाता है। तो वो कब मनाया जाता है? वो मनाया जाता है 20 मार्च को। कब मनाया जाता है दोस्तों? 20 मार्च को। विश्व गौरैया दिवस जो है 20 मार्च को मनाया जाता है। ठीक है, तो जैसे मैंने बताया ना कि गौरैया की घटती संख्या को जानते हुए यह मनाया जाता है। कब से शुरुआत हुई थी इसकी? तो इसकी शुरुआत हुई थी साल 2010 से। कब हुई थी इसकी शुरुआत? साल 2010 से। रिपोर्ट्स के अनुसार गई गौरैया की संख्या लगभग जो है साठ फीसदी तक कम हो गई है। मैंने आपको बताया ना कि धीरे धीरे कम होती जा रही, पहले कितनी दिखती थी अब कितनी दिखती है। ये सब इसका कारण है गौरैया एक बहुत छोटी प्रजाति है, मतलब इतने प्रदूषण वगैरह वो नहीं झेल पा रही है, तो जो है इस वजह से उसकी प्रजाति धीरे धीरे ख़त्म होती जा रही है। इस वजह से गौरैया को बचाना है तो हम लोगों को भी पर्यावरण की रक्षा करनी होगी। जो है थोड़ा कम, मतलब अभी होता है ना कहीं मार्केट से मतलब समोसे भी लेने जाने हुए तो बाइक ही स्टार्ट करते हो, थोड़ा पैर चलाओ अपने। अगर जो है प्रजातियाँ पर्यावरण को सुरक्षित रखना है तो प्रदूषण को कम करना पड़ेगा। ठीक है, आते हैं नेक्स्ट question पे। नेक्स्ट question हमारा है विश्व मौसम दिवस। मौसम तो इस समय छाए हुए हैं, बादल हमेशा छाए रहते हैं। साल 2020 तो ऐसा हो गया है कि मतलब जनवरी से ही लग रहा है कि मतलब सावन का महीना चल रहा है। आए हर दसवें दिन तो पक्का है कि पानी बरसना ही बरसना है, कुछ भी हो जाए पर पानी बरसना ही बरसना है। तो मौसम की बात तो इस बार छोड़ ही दो, पर मौसम दिवस कब मनाया जाता है? तो मौसम दिवस, विश्व मौसम दिवस कब मनाया जाता है? ये चार विकल्प है इसके लिए, तेईस मार्च, चौबीस मार्च, तेईस अप्रैल, चौबीस अप्रैल। कब मनाया जाता है विश्व मौसम दिवस? तो विश्व मौसम दिवस जो है अपना मनाया जाता है तेईस मार्च को। कब मनाया जाता है दोस्तों? तेईस मार्च को विश्व मौसम दिवस मनाया जाता है। ठीक है, आते हैं नेक्स्ट question पे। नेक्स्ट question कौन सा है? नेशनल कैडेट कोर डे कब मनाया जाता है? नेशनल कैडेट कोर का फुल फॉर्म तो आप सभी को पता होगा, है ना।
एनसीसी, नेशनल कैडेट कोर मतलब एनसीसी। तो एनसीसी जो है, एनसीसी डे कब मनाया जाता है? एनसीसी डे जो है मनाया जाता है, आप लोग कमेंट में बताइए। देखो पहले सबसे पहले तो ये बताओ आप लोग कितने लोग आप में से एनसीसी किए हुए हैं, होता नहीं स्कूलों में आपके, तो एनसीसी कितने लोग किए हुए हैं ये कमेंट में आप लोग सब बताना कि हाँ मैंने एनसीसी किया है, कब कब किए थे और कंप्लीट कर पाए थे या नहीं कर पाए थे, एनसीसी करना चाहते थे या नहीं करना चाहते थे, तो ये सब आप लोग कमेंट में बताइएगा, ठीक है। तो एनसीसी डे जो है, नेशनल कैडेट कोर डे जो है भारत में कब मनाया जाता है? तो नेशनल कैडेट कोर डे जो है तेईस नवंबर को मनाया जाता है। आने वाला है अभी, अभी आया नहीं है, बीत चुका है, मतलब दो हज़ार उन्नीस वाला बीत चुका है, दो हज़ार बीस वाला आने वाला है। तो तेईस नवंबर को जो है नेशनल कैडेट कोर डे मनाया जाता है, ठीक है। आप लोग ये चीज़ याद रखना। आते हैं नेक्स्ट question पे। हमारा नेक्स्ट question जो है है अंतर्राष्ट्रीय प्रेस स्वतंत्रता दिवस कब मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय प्रेस स्वतंत्रता दिवस की कब मनाया जाता है? अभी आई ना प्रेस स्वतंत्रता की रिपोर्ट भी आई थी जो है, तो उसमें भारत का कौन सा स्थान था आप लोग ये भी कमेंट में बताना कि जो विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस की रिपोर्ट आई है उसमें भारत का कौन सा स्थान था और जो है मतलब कौन सा देश शीर्ष स्थान पे था और कौन सा देश लास्ट स्थान पे था, ये तीनों चीज़ आप लोग कमेंट में बताना, सीक्वेंस से लिख देना एक ही में कि ये जो है ऐसे ऐसे हुआ था कि ये ये देश पहले नंबर पे था, भारत का स्थान ये था और जो है लास्ट में अब मतलब एकदम अंतिम स्थान पे ये देश था, ठीक है। तो बताना अंतर्राष्ट्रीय प्रेस स्वतंत्रता दिवस जो है मनाया जाता है तीन मई को। बी वाला ऑप्शन सही है। कौन सा ऑप्शन? बी वाला ऑप्शन सही है। अंतर्राष्ट्रीय प्रेस स्वतंत्रता दिवस तीन मई को मनाया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय प्रेस स्वतंत्रता दिवस मनाने का निर्णय उन्नीस सौ इक्यानवे में यूनेस्को और संयुक्त राष्ट्र ने जन सूचना विभाग से मिलकर लिया था। किससे लिया था मिलकर? जन सूचना विभाग से मिलकर। कब लिया था? उन्नीस सौ इक्यानवे में। किसने लिया था? यूएन यूनेस्को और संयुक्त राष्ट्र ने। किससे मिलकर लिया था? जन सूचना विभाग से, ठीक है। आते हैं नेक्स्ट question पे। तो नेक्स्ट question हमारा कौन सा है? भारत में झंडा दिवस कब मनाया जाता है? भारत में झंडा दिवस कब मनाया जाता है? आप लोग कमेंट में बताइएगा। इसका भी भारत अगर पता हो तो कमेंट में ज़रूर बताना कि भारत में झंडा दिवस कब मनाया जाता है। तो भारत में झंडा दिवस मनाया जाता है जो है सात दिसंबर को। बी वाला ऑप्शन सही है, सात दिसंबर को भारत में झंडा दिवस मनाया जाता है, ठीक है। आते हैं नेक्स्ट question पे। हमारा नेक्स्ट question है जो है राष्ट्रीय गणित दिवस कब मनाया जाता है? राष्ट्रीय गणित दिवस कब मनाया जाता है? राष्ट्रीय गणित दिवस मनाया जाता है 22 दिसंबर को। कब मनाया जाता है दोस्तों? 22 दिसंबर को जो है राष्ट्रीय गणित दिवस मनाया जाता है। और जो है किसके उपलक्ष्य में मनाया जाता है? इस दिन जो है प्रसिद्ध गणितज्ञ श्री रामा निवास रामानुजन, सॉरी श्रीनिवास रामानुजन के जन्मदिन पर मनाया जाता है। किसके जन्मदिन पे मनाया जाता है? श्रीनिवास रामानुजन के जन्मदिन पे मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? तो मनाया जाता है विश्व गणित दिवस 22 दिसंबर को। कब मनाया जाता है? 22 दिसंबर को विश्व गणित दिवस मनाया जाता है। ठीक है, आते हैं लास्ट question पे। विश्व हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? आप लोग जो है सभी बताना कि विश्व हिंदी दिवस कब मनाया जाता है। ये question आप लोग इंपॉर्टेंट, ये question आपके लिए लास्ट question है, इसका आंसर भी आप लोगों को कमेंट में देना। इसका आंसर मैं नहीं बताने वाला हूँ, आप लोग, आप लोग जो है इसका आंसर कमेंट में बताइएगा कि जो है दसवां question का आंसर जो है आप लोगों से पूछा जा रहा है, कमेंट में बताना विश्व हिंदी दिवस जो है कब मनाया जाता है, ये जो है आप लोग कमेंट में बताना। ठीक है, तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Okay, bye bye, good night, take care.